नमस्कार में वश्रतिवारे वीचो इस्तास के हिंदी बुलेटिर में आपका स्वागत है आईए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइन्स पर कोरोना वैक्सिन की दूसरी खेप नाकपूर पहुची शेहर के लिए 20,000 और ग्रामिन के लिए 18,500 डोस नाकपूर में हलकी बारिश की संभावना आगामी दो दिनों तक बादल चाहे रहने के आसार मनपाप पार्कों में लगेगा शुल्क प्राइविट कमपनियों को दी जाएगी रख रखाओ के जिम्मेदारी अब खबर विस्तार से कोरोना वैक्सिनेशन का पहला चरण अंतिम दौर में है और अब वैक्सिन की दूसरी खेप नाकपूर पहुच गई है पूरे के सीरम इंस्टिटूट से शहर के लिए 20,000 और ग्रामिंड के लिए 18,500 डोज आई है दूसरी खेप में कोविशील्ड और कोवैक्सिन दोनों है वैक्सिन के प्रती 10 डोज के 3,503 वायल मिले है इस वैक्सिन के प्रती वायल में 20 डोज है अभी शहर और ग्रामिंड शेतर के 12 सेंटर पर वैक्सिनेशन जारी है अब वैक्सिनेशन सेंटर की संक्या बढ़ा कर 32 किये जाएंगे पहले चरण में सिर्फ स्वास्त करमचारियों को ही टीके लगाए जा रहे थे जीले में 32,000 करमचारियों ने रेजिस्टेशन कराए है अब तक 10,000 से अधिक करमचारियों को वैक्सिन लगाई जा चुकी है स्वास्त करमचारियों का वैक्सिनेशन पूरा होने के बाद फ्रेंट लाइन कोरोना वारियर्स को टीके लगाए जाएंगे पहली वैक्सिन लगाने वालों को 28 दिन के बाद दूसरी वैक्सिन लगाई जाएगी नागपूर शहर के साथ है विदर्भ में पिछले कुछ दिनों से मौसम शुष्क बना हुआ है गुरुआर राज शहर में बे मौसम बारिश होने से शहर के कई इलाकों में बिजली सेवाब बाधित रही आज भी जीले में कुछ जगहों पर हलकी बारिश होने की संभावना है मौसम विभाग की माने तो आगामी दो दिनों तक सीटी का मौसम कुछ इसी तरह बना रह सकता है बारिश शुरू होते ही दक्षिन नाकपूर में कई इलाकों में बिजली गुल हो गई मौसम विभाग के अनुसार गुरुवार रात को हुई बारी से तापमान में बदलाव आए अधिक्तम तापमान 27 डिगरी से कम वर नियुनतम तापमान 10 डिगरी से कम होने की संभावना जताई गई उतरी हवाओ से ठोड़ी ठंड बड़ेगी लेकिन फरवरी के पहले सब्ता हमें पारा चड़ने लगेगा क्या सुबह और शाम पार्क में वॉक करने की आपकी आदत बन गई है तो जरा ध्यान दीजिए ये खबर आपके लिए है मनपा जल्धी पार्क में आने वालों पर 5-20 रुपए का शुल्क लगाने की तयारी में है नगर निगम पार्कोगे रखरखाओं की जिम्मेदारी प्राइविट हातों में देना चाह रहा है जिसके तहत पार्कोगा इस्तिमाल करने वालों पर शुल्क लग सकता है जलापुर्ती अधिकांश पार्कों में अब एक जिम है ऐसे में एक्सरसाइज के लिए हर आयूवर्क के लोगों की संख्या बढ़ी है मिली जानकारी के अनुसार पार्क प्रती वेक्ति प्रती दिन 5 रुपे दुपईया वहानों के लिए 10 रुपे और 4 पहिया वहानों के लिए 20 रुपे मनपा की आय बढ़ाने के लिए ये फैसला लिये जाने की बात मनपा प्रशासन कह रहा है पार्क को चलाने की जम्मेदारी 10 वर्षों के लिए दी जाएगी जिसमें नीजी संगटन को बिजली पानी के बिल और भवन के खर्च के साथ पार्क का प्रबंदन करना होगा इसके इस बार बहुत ज्यादा चुकानी पड़ेगी नागनदी को साफ करने और ब्यूटिफिकेशन का प्रोजेक्ट कॉस्ट तकरिबन साड़े 800 करोड रुपए बढ़ गया है जाहिर है बड़ी हुई कीमत का खर्च जनता को ही चुकाना होगा केंद्रिय मंत्री नितिन गड़करी के नागनदी पर फोकस किये जाने के बाद एक उमिज जागी थी कि जल्द ही कलकल बहती साफ सुत्री नागनदी शहरवासियों को देखने मिलेगी लेकिन देरी की वज़े से नागनदी को सवारने के लिए बजट की लागत 1252 करोड से 21 2170 करोड चला गया है नागनदी को सवारने के लिए 2014-15 से कोशिश की जा रही है हाल ही में गड़करी ने मीटिंग लेकर प्रकल्प का प्रारूप दोबारा तयार करने के निर्देश दिये आपको बता दे कि नागनदी का प्रारूप तयार होने के बाद इसे केंद्र सरकार की मंजोरी के लिए भेजा गया था केंद्र सरकार ने 14 जून 2016 में मंजोरी प्रदान की थी बावजूद इसके नागनदी पर काम शुरू नहीं हो पाया है प्रावेट स्कूलों में बढ़ते स्टूडेंट्स के बीच सीमिट टीचरों के कारण बच्चों के परसल अटेंशन का टारगेट कहीं न कहीं छूट जाता है लेकिन हम आपको शेहर के एक ऐसे स्कूल के बारे में बदाने जा रहे हैं जहां बच्चों पर पढ़ाई के दौरान परसल अटेंशन कई गुना ज्यादा है ये स्कूल कहीं और नहीं बलकि नापूर शेहर के बीच ओ बीच है जिला परिशत की पटवर्धन स्कूल लेकिन ये स्कूल अब बंध होने की कगार तक पहुच चुकी है क्योंकि यहाँ पूरी स्कूल में बच्चे दो है और पढ़ाने वाले मास्टर छे स्कूल किस तरीके का स्कूल था आप पटवर्धन स्कूल में थे तो उस समय थोड़े मतलब मौरल एक रहता है मतलब तुलोगों में एक रहता था तीचर अपने की पढ़ाना है बच्चें को बॉंबे हाई कोट की नागपूर खंड़पीट का पासको मामले में स्किन टू स्किन पर दिया फैसला विवादों में है इसने पुरे देश में यौन हिंसा को लेकर एक नई बहस छिड़ दी है कानून मामले के जानकारों से लेकर सोशल मीडिया तक मामला गरमाया हुआ है एक बड़ा बर्ग इस फैसले से असंतुस्ट नजर आ रहा है मामले की गंवीरता को समझते हुए हमारी समाधाता अश्रित कौर ने एड़ोकेट रेनु का दमानी से बात की तो बताएए मैं एक महिला होने के नाते आपके साच्छे यह अन्सेशन किसे कहा जा रहा है एक महिला को यह एक रेडी को जब ही कोई गलत नजरों से देखता है या तच करने की कोशिश करता है या किसी सिक्शल इंटेंशन से करीव आता है जो अनकमफुटेबल कराए ऐसी सभी चीज़े सिक्शल हारस्में तो मामे बताएए कि लोगों के साब से का आता है कि लड़ और पार्ट है या हैं अर भूट सारे तरीकें जो हमारी लिडी सेली टेहीं करती हैं ट्रैंज में बसेज में इंट ऑगे बढ़ाए गया है लंबे समय से शेहर में साइकल ट्रैक बनाने का इंतजार चल रहा था अब आपका वह इंतजार खत्म हो गया है दरसल मनपा आयुक्त राधाकृष्ण बी ने आज रामगिरी के पास 18 किलोमेटर के साइकल ट्राइक का भूमी पुजन किया चार साल के लंबे इंतजार के बाद अब चिंच भवन फ्लाइओर 15 फरवरी को खुलने जा रहा है रोड सेफ्टी विभाग ने फ्लाइओर की जांच कर ली है जांच रिपोर्ट के सुझाओं को लागू कर NHAI आम लोगों के लिए रास्ता खोल देगा NHAI के प्रोजेक्ट डाइरेक्टर अभीजी जिसकार ने बताया कि 50 करोड रुपे की लागत से फ्लाइओर बनाया जा रहा है फ्लाइओर शुरू हो जाने से बुट्टी वोरी मिहान सहीत वर्धा और चंद्रपुर जाने वालों को जाम में फसना नहीं पड़ेगा लोग बेसबरी से फ्लाइओर और शुरू होने का इंतजार कर रहे है एक और CBSC के स्टूडेंट्स परिक्षा की तारिकों का इंतजार कर रहे है वहीं दूस्टी और राजय मंडल के स्टूडेंट्स और टीचर 23 अप्रेल से होने वाली परिक्षा को जल्दी मान रहे है नववे से बारवी तक के स्कूल शुरू हुए है इस हालत में करीब 20 से 30 वी सिदी पार्ठेग्रम ही कबर हो सका है शिक्षा मुंतरी वर्षा गायकवाड ने दसवी बारवी की परिक्षाओं की गोशना कर साल भर से चल रहे सवाल को शान तो कर दिया लेकिन तीन महिने में सिलबस कैसे पूरा होगा और स्टूडन्स परिक्षा की तयारी कैसे कर पाएंगे इसे लेकर सवाल उठने लगे है आपको बता दे कि राजसरकार ने हाल ही में स्कूल खोलने की गोशना की थी मेली जानकारी के मताबिक परिक्षा पैटर अभी क्लियर नहीं है स्कूलों में 60 फीसदी से कम उपस्तिती बनी हुई है लोगडाउन के दरान CBSE स्कूलों ने अनलाइन स्टडी के माध्यम से अपना 70 फीसदी सिलबस पूरा कर लिया है लेकिन स्टेट बोर्ड ने ऑंलाइन स्टडी को अनिवारिय नहीं किया था उसने अंलाइन लर्निंग की सुविधा भर दी थी शहरी भागो में जैसे तैसे छात्रों ने पढ़ाई की लेकिन ग्रामिन भागों में लॉकडाउन में छात्रों की पढ़ाई नहीं हो सकी खबरों में फिलहाल इतना ही आप हमारे वीचो इस्तास के सोशल मेडिया प्लाटफॉर्म जैसे फेस्बूक, ट्वीटर, इंस्टाग्राम पर भी विजट कर सकते है और ताजा अपडेट ले सकते है फिलहाल दीजे इजाज़त और लगातार अपडेट जानने के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहें वीचो इस्तास नमस्कार